वहीं पश्चिमंगाल की मुख्यमंत्री मम्ता बैनर्ची ने दिल्ले हिंसा को लेकर केंद्र सरकार पर निशान असादा मालदाजिले के सुजापूर में तर्मूल कोंग्रेस के कारेकरताओं को संबोधित करते हुए मम्ता बैनर्ची ने कहा कि उत्तरपूर्वी दिल्ले में हुए दंगो की सुप्रीम कोट की निगरानी में नियाइक जाच होनी चाहिए उन्होंने आरूप लगाया कि रास्टे राजधानी में दंगो का गुजरात मोडल अपनाया कया है बता दे उत्तरपूर्वी दिल्ले के कैई इलाकों में 24-25 फरवरी को भड़की हिंसा में दिल्ले पुलिस अपराद शाखा तावर तोड गरफतारिया करने में जुटी है बुद्वार तक 1647 लोग गरफतार और हिरासत में लिये गए हैं लेकिन मौस वांटेड ताहिर उसेन का दिल्ले पुलिस कोई सुराख नहीं लगा सकी है